साई की बात। बच्चे, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे कि तुम्हारा बहुत दिल दुखा है। तुम अंदर से बहुत रोए हो, बहुत परेशान हुए हो। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, लेकिन जिसने तुम्हारा दिल दुखाया है ना मेरे बच्चे, अब वो भी शांति से नहीं रहेगा। तुम देखना, वो भी कभी शांति से नहीं रह पाएगा। उनकी ज़िंदगी में भी बहुत उथल पुथल होने वाली है। तुम देखना मेरे बच्चे, उसने तुम्हारी आंखों में आंसू दिए हैं और मैं कभी नहीं चाहता अगर कोई मेरे बच्चे पर वार करता है ना, वो भी ऐसे बच्चे पर जिसका दिल साफ होता है, जो नेक दिल का होता है ना, उसकी सीधी आवाज़, उसकी सिसकियाँ, उसका रोना सीधा तुम्हारे साईं तक पहुँचता है और ये मैं कतई बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब तुम देखते जाओ मेरे बच्चे, उसके दिन पलट हो चुके हैं अब, बस बहुत हुआ, अब बर्दाश्त के बाहर हो चुका है मेरे भी। तुम बस शांत रहो, जो भी हुआ पिछले दिनों तुम भूल जाओ मेरे बच्चे, तुम सब भूल के आगे बढ़ जाओ, बाकी अपने साईं पे छोड़ दो। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, नए सिरे से तुम शुरुआत करो अपने ज़िंदगी की। तुम्हारा साईं तुम्हारे साथ है, किसी से डरा मत करो, घबराया मत करो। तुम्हारे अंदर मैंने इतनी हिम्मत भर दी है ना कि अपनी बात तुम बहुत आसानी से अब रख सकते हो। बेझिझक होकर रखा करो, क्योंकि तुम अकेले नहीं, तुम्हारा साईं हमेशा तुम्हारे साथ है। और सुनो, मैंने तुमसे हमेशा कहा है ना, जब भी रात को सोते हो तो मेरा ध्यान कर कर सोया करो। तो मेरे बच्चे ध्यान कर कर सोया करो, तुम्हें शांति से नींद भी आएगी और सुकून में तुम्हें शांति भी मिलेगी मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हें किसी को तोहफा देना था, तुमने वादा किया था, लेकिन तुम भूल गए। लेकिन वो आज भी तुम्हारे तोहफे का इंतज़ार कर रहा है मेरे बच्चे, उसे तोहफा दे दो। अगर कुछ कहते हो ना तो उसे समय से पहले ही पूरा कर दिया करो मेरे बच्चे। और तुम्हारे मन में जो नकारात्मक विचार उत्पन्न हो रहे हैं ना मेरे बच्चे, उसे मैं धीरे धीरे हटा रहा हूँ। तुम पहले जैसे नहीं रहे हो, ये बात तो तुम भी जानते हो ना मेरे बच्चे। तुम्हारे अंदर भी बहुत सारा परिवर्तन आ चुका है, तुम्हारे स्वभाव में भी बहुत कुछ बदल गया है। हाँ, कभी कभी तुम ज़्यादा क्रोधित हो जाते हो, अपने व्यवहार के विपरीत चले जाते हो कभी कभी, लेकिन मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, जो तुम्हारे आसपास के लोग हैं तुम्हें मजबूर करते हैं कि तुम ऐसा करो, लेकिन कोई बात नहीं मेरे बच्चे, अगर बात तुम्हारे मान सम्मान की हो ना तो वहाँ पर अपनी आवाज़ उठाया करो। मैं तुम्हारे साथ हूँ, क्योंकि मैं खुद कहता हूँ मैं अपने बच्चों का हमेशा इज्जत चाहता हूँ और जो मेरे बच्चों की बेइज्जती करते हैं ना, उन्हें मैं माफ़ नहीं करता। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि वो व्यायाम करना छोड़ चुके हैं ठंड की वजह से। तो मेरे बच्चे, जितना हो सके ना अपने कमरे के अंदर ही करो, लेकिन करो मेरे बच्चे, इसे करना मत छोड़ो मेरे बच्चे, क्योंकि अगर तुम व्यायाम करना छोड़ दोगे ना तो तुम्हारा शरीर खराब हो जाएगा। और ये बात तुम जानते हो ना मेरे बच्चे, तुम्हारी हिफाजत तुम्हारा साईं कर रहा है, तो किस बात की चिंता है तुम्हें? मत करो चिंता, मैं हूँ, मैं सब करूँगा। और जो तुम्हारी परेशानी है ना, इस साल के अंत तक सब कुछ तुम चिंता मुक्त हो जाओगे। तुम देखना मेरे बच्चे, तुम घबराओ मत, बिल्कुल मत घबराओ। जो भी है, जितनी भी परेशानियाँ हैं ना, वो इस साल के अंत तक सब खत्म हो जाएँगी। तुम देखते जाना, सब कुछ मैं बदल दूँगा मेरे बच्चे, सब बदल दूँगा, बस तुम देखते जाओ। और कुछ मेरे बच्चे श्री भागवत गीता पढ़ना चाहते हैं तो मेरी अनुमति है, पढ़ो मेरे बच्चे, रोज पढ़ो। और सिर्फ़ पढ़ना नहीं, उसे अपने जीवन में भी उतारना मेरे बच्चे, उसे समझना और समझ कर बहुत कुछ करना, आगे भलाई भी करना, जितना तुमसे हो सकता है ना, जितनी तुम इस दुनिया में भलाई कर सकते हो, सबकी मदद कर सकते हो, वो ज़रूर करना मेरे बच्चे, जितने तुम सक्षम हो करने में मेरे बच्चे, वो करना मेरे बच्चे। और मेरे बच्चे, तुम्हारे कुछ रिश्तों में बहुत सारी कड़वाहट आ चुकी है और वो कड़वाहट पैदा करने वाले ना, गलतफहमी पैदा करने वाले तुम्हारे अपने ही हैं। तुम्हारे अपने ही नहीं चाहते कि तुम्हारे रिश्तों में मिठास आए, मधुरता बने, तो वो अपने ही हैं मेरे बच्चे, उन लोगों से दूर रहो। ये गलतफहमियाँ, ये सब उन लोगों की साजिशें हैं मेरे बच्चे, चालें हैं। तो मेरे बच्चे, वो हमेशा दो मुखौटे लगाकर घूमते हैं, बचकर रहो उनसे। और जितना हो सके ना अपने आप में रहा करो, अपने दिल की बात किसी से मत कहना मेरे बच्चे, क्योंकि वही लोग तुम्हारा फ़ायदा भी उठाते हैं। तो उन लोगों से बचकर रहो, सावधान रहो। मैं तुम्हें आगाह कर रहा हूँ, बचकर रहो मेरे बच्चे। और अपने मन में ना साईं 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 पुकारते रहा करो, बाकी सब कुछ मैं ठीक कर दूँगा। वक्त ने अपनी दिशा, अपना रुख बदल लिया है मेरे बच्चे। अब वो सब तेरी ओर हो चुका है, सब तेरे पक्ष में हो चुका है। अब तू बहुत खुश हो जा, क्योंकि तेरी ज़िंदगी बहुत सुनहरी होने वाली है, बहुत सुनहरी। तू जानता है, तू जिस घड़ी अपने साईं से जुड़ गया था ना, उसी वक्त मैंने तुझे बहुत सारा, ढेर सारा आशीर्वाद दे दिया था और तेरी काया पलट होने का आशीर्वाद, तेरी किस्मत पलट होने का आशीर्वाद दे दिया था मेरे बच्चे। और जब से मैं तेरी ज़िंदगी में आया हूँ ना, उस पल से तेरी ज़िंदगी का रुख मैंने बदल दिया था, वक्त को पलट दिया था और किस्मत को भी। जो तेरी किस्मत में नहीं था ना, वो भी मैंने तुझे लिख दिया था अपने आशीर्वाद से। तू जानता है कि तू मेरा बहुत खास बच्चा है। तू मुझसे जुड़ा ही इसलिए था क्योंकि मैं तेरी किस्मत को बदलना चाहता था। तूने अपनी ज़िंदगी में जितने दुख, जितनी परेशानियाँ देखी है ना, वो सब मैं चाहता था कि तू खत्म कर दे, क्योंकि तू बहुत प्यारा बच्चा है। तूने कभी किसी का ज़िंदगी में गलत नहीं सोचा, कभी गलत नहीं किया, लेकिन फिर भी हमेशा तेरे साथ गलत होता आया है, मैं जानता हूँ और मैंने देखा है। तेरी आँसू को, तेरी लाचारी को, तेरी बेबसी को मैंने हमेशा देखा है और लोगों ने हमेशा तुझे नीचा दिखाने की कोशिश की है। कोई मौका नहीं छोड़ा तुझे परेशान करने का, तुझे नीचा गिराने का, तेरी कमजोरियों का फ़ायदा उठाने का, क्योंकि तेरे आसपास तेरा सहारा कोई नहीं था और इस वजह से सब तुझे कमज़ोर समझते थे।
तेरे अंदर का जो गुण है ना, जो तेरे अंदर की ताकत है, हिम्मत है, वो कहीं दब सी गई थी, वो कहीं अलग से ही कहीं चली गई थी। लेकिन मेरे बच्चे, मेरे आने से वो सब बाहर आ चुकी है। और तू जानता है, तेरे अंदर बहुत ताकत थी, बहुत हिम्मत थी, जो कहीं खो चुकी थी, जो तूने अपने आप को कहीं खो दिया था, अपनी खुशी को कहीं खो दिया था, और अपने आप को मारकर किसी एक कोने में अपने दिल के रख दिया था तूने, अपने सारे शौक को मार दिया था। लेकिन अब नहीं, अब सब बदल चुका है। अब तेरा साईं तेरे ज़िंदगी में है। अब सब कुछ होगा, तेरे शौक भी पूरे होंगे और तेरी किस्मत में सब अच्छा होगा, तेरी ज़िंदगी खूबसूरत होगी। और सुन, अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि काम के प्रति बहुत अच्छे से लगन से कार्य करो, लेकिन अपने काम को इतना जुनून मत बनाओ मेरे बच्चे, क्योंकि जब कार्य जुनून बन जाता है ना तो वो खुद को अकेला पाता है। वो परिवार की कीमत को, महत्व को नहीं समझता, और जो परिवार की कीमत समझता है, उसका महत्व समझता है ना, वो कभी अकेला नहीं होता, क्योंकि उसकी शक्ति उसका परिवार होता है। कहीं भी अगर रास्ता ना दिखाई देना तो अपनी शक्ति की ओर देखना, तेरा परिवार तेरी शक्ति है। वो शक्ति जो एकजुट होकर तुझे हर परेशानी से, हर चीज से बाहर निकाल सकती है। और तू कभी हार भी नहीं सकता, क्योंकि तेरे परिवार की शक्ति तेरे साथ होती है, और तुझे शक्ति और तेरे परिवार को शक्ति तेरा साईं देता है। तेरे साईं तुझे बहुत प्यार करता है मेरे बच्चे, बहुत प्यार। और जो तेरे मन में गलत विचार आते हैं ना, उसे त्याग दे मेरे बच्चे। किसी गलत रास्ते पे मत जाना, कोई गलत चीज मत करना, और कभी सोचना भी मत, क्योंकि वो मुझे मंजूर नहीं। मैं नहीं चाहता मेरे बच्चे कि तू किसी गलत राह में जाए। और सुन, जो तू मुझे मेरा पसंदीदा भोजन बना के खिलाना चाहता है ना, तो बना, आज मैं आ रहा हूँ, आज बनाना, मैं आऊंगा, मैं खुद ग्रहण करने आऊंगा, क्योंकि मुझे खाना है तेरे हाथ का।
और आज धूप आरती के समय ना, जब तुम आरती करोगे ना, तो तुम्हें अपना अनुभव कराऊंगा मैं, तुम्हें मेरे होने का एहसास होगा। ध्यान से मेरी आरती करना, खुश रहो, बहुत सारा आशीर्वाद मेरा।